जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। देखिए, हमारे देश में लिबरल गिरोह काफ़ी ज़्यादा सक्रिय रहता है। सक्रिय किस लिए रहता है कि बस वो ये ढूंढता रहता है किस तरीके से किसी भी चीज़ को लेकर आलोचना करी जा सकती है, और आलोचना करने का कोई भी मौका वो छोड़ता भी नहीं। अब चाहे इसमें आप कुछ भी उठाकर देख लीजिए, आपको आलोचनाएं सब जगह मिल जाएंगी। लेकिन हाँ, एक जगह विशेष होती है, जब भी सनातन धर्म की बात होती है तब इनका आलोचनाओं का पिटारा कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी खुल जाता है और फिर हर तरफ से ये लोग बकवास करने लगते हैं। अब ऐसे में Kantara जो मूवी आई है, कन्नड़ मूवी, काफ़ी अच्छी कमाई कर रही है, लोगों को पसंद भी आ रही है, IMDb पर 9.4 9.5 रेटिंग के साथ चल रही है, तो ऑब्वियस सी बात है इसके बारे में चर्चा होगी। लेकिन अब क्योंकि उसमें सनातन धर्म को लेकर बात करी गई है तो फिर कुछ बुद्धिजीवी लोगों को परेशानी तो होना लाजमी सी बात है, और अगर परेशानी नहीं होती तो फिर हम डेमोक्रेसी में थोड़ा ना रह रहे हैं। भाई डेमोक्रेसी है तभी तो लोगों को आपत्ति हो सकती है। तो ऐसा है कि अब लोगों को Kantara से भी धीरे धीरे ही सही लेकिन दबी जुबान में आपत्ति होने लगी है। नहीं, ऋषभ शेट्टी के साथ क्या कुछ हुआ है बॉलीवुड में, इसके ऊपर हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि किस तरीके से उनको ड्राइवर बनाने के मतलब ड्राइवर की तरह काम करवाया गया था और काम भी सही तरीके से नहीं दिया गया था। उसके बाद वापस अपने गांव चले गए थे और उसके बाद कन्नड़ इंडस्ट्री ही उनके काम आई। 777 चार्ली भी उनकी ही मूवी थी। तो ऐसे में अब ऋषभ शेट्टी काफ़ी अच्छा नाम बन चुके हैं। लेकिन बात वही है ना कि हर किसी का अपना एक अतीत होता है और यहाँ पर अतीत जिस तरह का है उसमें काफ़ी सारे ऐसे हैं जो कि आपको मोटिवेशन के इंस्टेंसेस मिल सकते हैं। लेकिन इस बार लिबरल्स ने जो किया है वो तो अलग हटके ही है। निर्देशक ऋषभ शेट्टी की हाल ही में रिलीज हुई कन्नड़ फिल्म Kantara को दर्शकों का भरपूर प्यार मिल रहा है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कमाल का प्रदर्शन कर रही है। ये एक पीरियड एक्शन थ्रिलर है जो कि कंबाला, भूतकोला, यक्षगान, दैवरधाने और जमींदार की पारंपरिक संस्कृति को जीवंत करती। कन्नड़ अभिनेता से कार्यकर्ता बने चेतन कुमार ने दावा किया कि भूतकोला तटीय कर्नाटका के लोगों का प्रचलित आध्यात्मिक पूजा का एक अनुष्ठान है जो कि हिंदू संस्कृति का हिस्सा नहीं। उनके इस दावे से विवाद छिड़ गया है। कुमार ने यह आपत्तिजनक टिप्पणी एक्टर और डायरेक्टर ऋषभ शेट्टी के उस बयान को लेकर की जिसमें उन्होंने कहा था कि भूतकोला हिंदू संस्कृति का हिस्सा है। एक इंटरव्यू में शेट्टी से पूछा गया था कि फिल्म में पंजुरली को एक हिंदू देवता के रूप में दिखाया गया है। शेट्टी ने कहा कि वे देवता, वे सभी हमारी परंपरा का हिस्सा है। निश्चित रूप से ये हिंदू संस्कृति और हिंदू रीति रिवाजों का हिस्सा है, क्योंकि मैं एक हिंदू हूँ और मैं अपने धर्म में आस्था रखता हूँ और मैं इसका सम्मान करता हूँ, लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा कि दूसरे गलत हैं। हमने जो कहा वो हिंदू धर्म में मौजूद तथ्यों के आधार पर कहा है। भूतकोला वराह रूपम अर्थात विष्णु भगवान है। ये लोग हिंदू धर्म को नीचा दिखाने की इतनी कोशिश आखिर क्यों करते रहते हैं? जाहिर सी बात है यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि इन्होंने खुले तौर पर कह दी। अब तमिल चैनल सिनेमा विकटन को दिए गए इंटरव्यू का एक वीडियो क्लिप भी सामने आया है जो कन्नड़ भाषा में है। चेतन अहिंसा के नाम से मशहूर चेतन कुमार ने शेट्टी के दावों को झूठा बताया है। चेतन कुमार ने ट्विटर पर लिखा कि मुझे खुशी है कि हमारी कन्नड़ फिल्म Kantara राष्ट्रीय स्तर पर बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है। निर्देशक ऋषभ शेट्टी का दावा है कि भूतकोला हिंदू संस्कृति का हिस्सा है, ये गलत है। हमारी पंबाड़ा, नालिक, परवा की बहुजन परंपराएं वैदिक ब्राह्मणवादी हिंदू धर्म से पहले की हैं।
जहां कुछ लोगों ने कुमार का समर्थन किया तो वहीं पर अन्य लोगों ने उन्हें फटकार लगाई। मिर्ची मोहन नाम की यूजर ने कुमार को ट्वीट करते हुए जवाब दिया कि यह ट्वीट की अदालत की अवमानना है। वहीं एक अन्य नेटिजन ने दावा किया कि भूतकोला देखकर बड़ा हुआ है और वो हिंदू संस्कृति का एक बड़ा हिस्सा है। कन्नड़ फिल्म Kantara 30 सितंबर को रिलीज हुई है। Kantara लोक संस्कृति को दिखाती है। फिल्म में पंजुरली को हिंदू भगवान विष्णु के अवतार के रूप में दिखाया गया है। समीक्षकों ने फिल्म के अंत में बजने वाले गीत वराह रूपम का उल्लेख किया है। बता दें कि इस साल फरवरी में कर्नाटक हिजाब मामले में कन्नड़ अभिनेता और कार्यकर्ता चेतन कुमार को बेंगलुरु सिटी पुलिस ने गिरफ्तार किया था। चेतन पर आरोप था कि उन्होंने कर्नाटका में हिजाब मामले की सुनवाई कर रहे एक उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी करी थी, तो जाहिर सी बात है उसके बाद उनको हिरासत में लिया गया था। लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि अगर आपको कोई चीज़ अच्छी लग रही है तो आप उसको सिर्फ और सिर्फ अप्रिशिएट कर सकते हैं। हर चीज़ का पोस्टमार्टम करने के लिए तो किसी ने मतलब आपको दबाव बनाया नहीं है। लेकिन क्या होता है कि जब इंसान कन्फ्यूजन या फिर डाउट क्रिएट करना चाहता है और वो भी ऐसी चीज़ को लेकर जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रचलित हो रही हो, तो वो इस तरह के ही काम करता है और फिर इस तरह की चीज़ें लगातार बाहर भी आती रहती हैं और वही चीज़ यहाँ भी हो रही है। मेरे वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।